बिहार बोर्ड से जितने भी परीक्षार्थी मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2025 में सम्मिलित होने जा रहे हैं, तो आप सभी छात्र छात्राओं का सितंबर वाला मासिक परीक्षा का आयोजन होने जा रहा है। और इस क्रम में हम लोग आपका सभी विषय का देख रहे हैं कि किस रूप में सितंबर वाले मासिक परीक्षा में प्रश्न पत्र आएगा और वायरल प्रश्न पत्र की चर्चा कर रहे हैं। मैं आपको हिंदी का पूरा क्लास दे चुका हूँ, संस्कृत का भी क्लास हो चुका है, अगर नहीं देखे होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके देख लीजिएगा। और आज हम लोग आपके विज्ञान को देखेंगे कि विज्ञान का सितंबर वाले मासिक परीक्षा का प्रश्न पत्र किस रूप में रहने जा रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे देख लीजिए, इस क्लास का उद्देश्य है कि आपको ये पता चले कि किस रूप में प्रश्न आ रहा है, उसके साथ साथ आपका इसका सिलेबस वगैरह का आइडिया लगे कि सितंबर वाले मासिक परीक्षा में इसी रूप में इतना ही चैप्टर से प्रश्न आएगा। जैसे साइंस में फिजिक्स का कितना चैप्टर रिवीजन करके जाना है, केमिस्ट्री का कितना, बायो का कितना। और तीसरा कि ये सभी प्रश्न मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2025 के लिए महत्वपूर्ण है, तो यहाँ से मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2025 में भी प्रश्न पूछे जाएंगे। तो इस सभी प्रश्नों को आपको याद करते चलना है। तो इसी तरह देखिए, सितंबर वाले मासिक परीक्षा का साइंस का विषय कोड 112 का प्रश्न आएगा और आपका ये भी 50 मार्क्स का होगा, एक घंटा 30 मिनट आपको सॉल्व करने के लिए दिया जाएगा। आगे की तरफ इंस्ट्रक्शन है, आगे देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि 1 से 30 तक ऑब्जेक्टिव प्रश्न जैसे हर विषय में आ रहा है, 25 का जवाब देना है। चलिए हम लोग एक एक प्रश्न को समझेंगे ध्यान से, आप भी एक एक प्रश्न का उत्तर देते चलिएगा और जिस प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम होगा इसको याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए आपसे क्या पूछ रहा है कि सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती हुई किरणें अभिलंब से हो जाती है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो जो भी विद्यार्थी जानते होंगे उत्तर देंगे। तो पहला प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा कि जब सघन माध्यम से, देखिए यहाँ पे सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाएगी तो किरण क्या होता है, दूर होता है और तेज हो जाता है, तो ऑप्शन बी सही उत्तर है। फोकस से दूर ध्रुव की ओर आने पर अवतल दर्पण का आवर्धन, अवतल दर्पण है और फोकस से हम लोग ध्रुव की तरफ बढ़ रहे हैं तो आवर्धन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, फोकस से ध्रुव की ओर अर्थात कि एफ से पी की ओर बढ़ रहे हैं तो आवर्धन क्या होगा, बढ़ेगा, बिल्कुल से इंक्रीज होगा। ऑप्शन ए सही उत्तर। देखिए कितना शानदार शानदार प्रश्न का रिवीजन हो रहा है आपका। तीसरा नंबर प्रश्न है, दाढ़ी बनाने के क्रिया का सही होने के लिए उचित शर्त है। ठीक है, कह रहे हैं कि दाढ़ी बनाने के लिए आपका अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं, लेकिन उसके लिए सबसे उचित शर्त क्या होना चाहिए, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो बड़ा वक्रता त्रिज्या रहेगा, बिल्कुल सही, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। कह रहे हैं आपसे कि अपवर्तनांक का रंग पर निर्भर करना कहलाता है। जब अपवर्तनांक जो है वो रंग पर निर्भर करने लगे, कलर पर डिपेंड हो जाए, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे सर? तो देखिए कितना शानदार शानदार प्रश्न है, वर्ण विक्षेपण कहेंगे। नया नया प्रश्न आप सीख रहे हैं, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। कांच के अवतल लेंस की वायु में शक्ति होती है। कांच का अगर कोई अवतल लेंस है तो उसका वायु में शक्ति, अच्छा अवतल लेंस पूछा जा रहा है तो अवतल लेंस का क्या होगा, ऋणात्मक, वहीं पे उत्तल लेंस पूछता है तो धनात्मक हो जाएगा। ऑप्शन बी सही उत्तर है फिलहाल, क्योंकि अवतल लेंस पूछा है।
उत्तल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। तो आप जानते हैं उत्तल लेंस जो है हमेशा किसी भी वस्तु का सीधा प्रतिबिंब बनाता है, तो ऑप्शन बी सही उत्तर है। रटते चलेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं सात नंबर। कह रहा है प्रश्न, थोड़ा सा मैं इसको इधर कर रहा हूं ताकि आपको यहाँ पे दिखाई दे। अब क्लियर आपको दिखाई दे रहा होगा कितना नंबर प्रश्न। अच्छा इधर थोड़ा सा हम लोग लेंगे। चलिए अब आपको उम्मीद कर रहा हूं पूरा दिखाई दे रहा होगा। अब ध्यान से यहाँ पे देखिएगा सात नंबर प्रश्न। ये प्रश्न तो कई बार मैट्रिक बोर्ड एग्जाम में भी पूछा गया है। करे किसी लेंस के आवर्धन का एसआई मात्रक क्या होता है? तो एसआई मात्रक जानते हैं आवर्धन का क्या हो, मात्रक भिन्न यूनिट लेस राशि है। अच्छा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में किस लेंस को अपसारी लेंस कहते हैं? तो अवतल लेंस को अपसारी और उत्तल लेंस को अभिसारी, ये भी रट जाइएगा। अवतल लेंस को अपसारी और उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस के नाम से हम लोग जानते हैं। चलिए आगे बढ़े, अगला प्रश्न कह रहा है विशालक शीशा, कभी कभी इसको लिखता है आवर्धक शीशा भी लिखेगा तो वही बात है, मैग्नीफाइंग ग्लास। तो ये उत्तल लेंस का होता है, तो ऑप्शन बी नौ का सही उत्तर है। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है कांच के प्रिज्म में किस रंग का विचलन न्यूनतम होता है? तो कांच के प्रिज्म में जो है वो लाल रंग का विचलन आप जानते हैं सबसे न्यूनतम होता है। देखिए तीस ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछा गया, कितना सिस्टमेटिक वे में, दस तक जो है वो आपका फिजिक्स से प्रश्न मिला। अब आगे देखिए ग्यारह से बीस तक किससे होगा, केमिस्ट्री से, फिर बी आपके इक्कीस से तीस तक दस दस प्रश्न मतलब हर एक सेगमेंट से है। तो अभी तक आपने देखा, यहां तक आपको क्लियर हो गया कि सिर्फ लाइट चैप्टर्स, लाइट पूरा आपका कि आपका जो उसमें प्रकाश का अपवर्तन, परावर्तन, रंग बिरंगा संसार अर्थात कि मानव नेत्र वाला, इतना आपको पढ़ के जाना है, इतना ही से प्रश्न रहेगा। तो लाल रंग का आप जानते हैं, लाल रंग का विचलन जो है न्यूनतम होता है क्योंकि उसका तरंग दैर्ध्य वो ज्यादा होता है। अब चलिए केमिस्ट्री में चलते हैं। कह रहा है निम्नलिखित में कौन लवण है, कौन सा लवण है? तो आप जानते हैं जब क्षार जब क्षार और अम्ल आपस में अभिक्रिया करते हैं तो क्या बनाते हैं, लवण तथा जल बनाते हैं। अब देखिए यहाँ पे कौन लवण है, तो के टू एस ओ फोर लवण है, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाता है। एक क्षार है के ओ एच क्षार है। अच्छा एक अम्ल है काफी प्रसिद्ध सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four, यही जब मिलता है तो के टू एस ओ फोर बन जाता है, लवण बन जाता है, ठीक है, और जल बनेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न कह कौन विस्थापन अभिक्रिया का उदाहरण है। अब ध्यान से देखेंगे इसमें कौन विस्थापित, विस्थापन अभिक्रिया मतलब कुछ ना कुछ यहाँ पे एक धातु विस्थापित हो रहा होगा, तो यहाँ पे देखिए कॉपर का विस्थापन हो रहा है तो यही विस्थापन है। आगे बढ़ते हैं, कह रहे बूझा हुआ चूना, देखिए यहाँ पे बूझा हुआ चूना का सूत्र कौन सा होगा, तो सी ए ओ एस टू बूझा हुआ चूना। अच्छा बिना बूझा हुआ चूना सी ए ओ, और ये आपका कैल्शियम और सी ए सूत्र कैल्शियम कार्बोनेट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न कह रहा है आपसे कि Z N plus O two Z N O किस प्रकार की अभिक्रिया का उदाहरण है। तो यहाँ पे देखिएगा तो यहाँ पे ऑक्सीजन ऑक्सीडेशन हो रहा है जेड एन का, ठीक है, इसमें ऑक्सीजन जुट गया, उपचयन हो रहा है, तो ऑप्शन सी। कह रहे शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो आप जानते हैं शरीर में भोजन की प्रक्रिया ये भी आपका ऑक्सीडेशन ही है, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा।
सोलह नंबर प्रश्न देखिए, कह रहा है कौन रासायनिक समीकरण संतुलित नहीं है, मतलब कि तीन संतुलित है, कौन नहीं है, तो आइए चेक करते हैं। यहाँ पे हाइड्रोजन दो है, ऑक्सीजन दो, हाइड्रोजन दो, ऑक्सीजन दो नहीं है, तो यही संतुलित नहीं है। बाकी सब देखिएगा तो यहाँ पे पूरा संतुलित है, देख लीजिए संतुलित किया गया, यही संतुलित नहीं था। चलिए आगे बढ़े। कह रहे कार्बन डाइऑक्साइड जल से अभिक्रिया करके बनाता है, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड जल का अभिक्रिया मतलब जल में घुल कर क्या बनाएगा, कार्बोनिक अम्ल बनाता है, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़े, अगला प्रश्न करें किसी ताजा तेल को बहुत दिनों तक सुरक्षित रखने के लिए निम्न में से किस गैस का उपयोग किया जाता है। तो ताजा तेल को बहुत दिन तक अगर हम सुरक्षित रहना चाहते हैं, तो कितना शानदार शानदार प्रश्न मिल रहा है, तो उसमें नाइट्रोजन या हीलियम का उपयोग करेंगे, तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। करे जिस न्यूनतम ताप पर कोई पदार्थ जलना प्रारंभ कर दे उसे उसका प्रज्वलन तापमान कहेंगे, तो ज्वलन तापमान यहाँ पे दिया है ऑप्शन सी। गलनांक मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, जिसपे वो गल जाए। अच्छा क्वथनांक तो जिसपे उबलना शुरू हो, बॉइलिंग करना शुरू हो जाए। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहे किसका पीएच सबसे अधिक क्षारीय श्रेणी में है, ठीक है, किसका पीएच सबसे अधिक क्षारीय है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए आंसू, तो आंसू का पीएच मान सात दशमलव चार होता है, ठीक है, और पीत रस का पीएच मान तो ये सात दशमलव पांच से लेकर आठ दशमलव आठ के बीच होगा। अच्छा दूध का पीएच मान छह दशमलव पांच से छह दशमलव सात होगा और पसीना का लगभग चार दशमलव पांच होता है। अब पूछा कि सबसे अधिक, तो यहाँ पे है पीत रस का, ऑप्शन बी सही उत्तर है। अब बीस तक केमिस्ट्री से था, अब आगे बायोम के प्रश्न को देखिए। कह रहे आपसे कि अंडाणु निषेचित होता है, तो अंडाणु जो है वो आपके फैलोपियन नलिका में निषेचित होता है, तो ऑप्शन डी। कह रहे द्विखंडन पाया जाता है, द्विखंडन किसमें पाया जाता है, प्लेनेरिया में पाया जाता है, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, तेईस नंबर प्रश्न कह रहे निम्नलिखित में से किसे बर्थ हार्मोन कहा जाता है, ठीक है, और द्विखंडन उसके साथ अमीबा वगैरह पैरामीशियम में भी पाया जाता है, तो किसे बर्थ हार्मोन करते हैं, ऑक्सीटोसिन को हम लोग क्या बोलते हैं, बर्थ हार-, बर्थ हार्मोन, मतलब कि जन्म वाला जो हार्मोन है। कूटपाद पाया जाता है अमीबा में, कूटपाद तो बउआ टाइप प्रश्न आप जानते हैं, अमीबा में पाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, किस पौधे में रंध्र अनुपस्थित होते हैं, देखिए ये प्रश्न कई बार पूछा जाता है कि हाइड्रिला पौधों में रंध्र कहाँ पाए जाते हैं, तो हम लोग उसमें आंसर करते थे, बोर्ड एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है कि इसमें रंध्र नहीं पाया जाता। पूछ रहा है किस पौधे में रंध्र अनुपस्थित है, मतलब नहीं पाया जाता है, तो हाइड्रिला, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। खुला परिवहन तंत्र तो आप जानते हैं, खुला जो परिवहन तंत्र है छोटे छोटे जीव जंतु में होता है, तो तितली में होगा, ऑप्शन बी सही उत्तर है। कह रहा है पौधों में फ्लोएम, अब जाइलम और फ्लोएम से हर साल प्रश्न पूछता है, फ्लोएम जो है वो भोजन के संवहन के लिए और जाइलम जो है वो जल के संवहन के लिए उत्तरदायी है। उभयलिंगी जीवों का उदाहरण है, तो उभयलिंगी जीव इसमें से कौन है ये आपसे पूछा जा रहा है, तो हाइड्रा हो जाएगा, इसे केंचुआ भी होता है, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग।
आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पे उनतीस नंबर प्रश्न कह रहा है आपसे कि किसी एक वयस्क मनुष्य के कितने दांत होते हैं? बउआ टाइप प्रश्न है, बत्तीस, ऑप्शन डी सही उत्तर है। शुक्राणु कोशिका, तो देखिए शुक्राणु ये आपका गुण सूत्र का बात नहीं हो रहा है, सीधे शुक्राणु कोशिका पूछ रहा है, स्पर्म सेल, तो ये अगुणित होंगे, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। तो इस तरह मैंने तीस प्रश्न आपको बताया। अच्छा, अब यहाँ पे देखिएगा ये जो प्रश्न मैं आपको सॉल्व करा रहा हूँ ये पिछले साल मतलब जो 2023 में हुआ था, 2024 बोर्ड एग्जाम के लिए सितंबर वाला मासिक परीक्षा, ये उसका प्रश्न पत्र है। इसके पीछे, इसको सॉल्व कराने के पीछे का एक ही कारण था, सबसे महत्वपूर्ण कारण कि आपको पता चला कि अच्छा इस साल जो सितंबर वाला एग्जाम होगा उसमें कितना चैप्टर से प्रश्न आएगा, ठीक है, फिजिक्स के कितना चैप्टर से, केमिस्ट्री का कौन कौन चैप्टर आपको रिवीजन करके जाना है, बायो का कौन कौन चैप्टर, जिससे प्रश्न आया है वही चैप्टर आप पढ़ के जाइएगा तो आपसे कोई भी प्रश्न नहीं छूटेगा। और उसके साथ साथ आपको सिलेबस वगैरह की जानकारी हुआ और आपने समझा कि किस रूप में प्रश्न आ रहा है। चूंकि ये सभी प्रश्न देखिए कितना शानदार शानदार था और पिछले साल बिहार बोर्ड ने ही से सेट करके भेजा था, तो यहाँ से मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2025 में भी प्रश्न मिलेंगे, तो इस सभी प्रश्न को याद कर जाइएगा। और यहाँ पे देखिए सब्जेक्टिव प्रश्न में पूछा है प्रकाश के अपवर्तन का नियम, और ये सभी मैं जैसे कि बताया उसमें जैसे आप देख रहे थे कि सिर्फ प्रकाश वाला जो पूरा सेगमेंट है उसको एक दो बार पढ़ लीजिएगा, वहीं से प्रश्न देखिए मानव नेत्र तक यहाँ तक। फिर केमिस्ट्री में जो प्रश्न है वो आपका अम्ल क्षार और लवण चैप्टर तक आपको रिवीजन करके जाना होगा, वहीं सितंबर वाला मासिक परीक्षा का सिलेबस है। और यहाँ पे जो है तो जीव जनन कैसे करते हैं बायो में, इतना ही आपको रिवीजन करके जाना है। और उसी से देखिए यहाँ पे पूरा आपका पूछा गया है, मतलब कि दीर्घोत्तरीय प्रश्न भी। अच्छा, ये तो पिछले साल का प्रश्न है, काफी विद्यार्थियों का प्रश्न आएगा कि सर इस साल वाला प्रश्न पत्र अगर हमको देखना होगा तो, तो जब एग्जाम से पहले, जैसे इसका जिस दिन एग्जाम होगा उससे पहले एक दिन आपको क्या करना है कि अगर वायरल प्रश्न पत्र आप चाहते हैं, ऐसे तो मैंने बता दिया कि इतना ही चैप्टर से प्रश्न रहेगा, तो इतना चैप्टर जो विद्यार्थी पढ़ के जाएंगे उनको वायरल प्रश्न पत्र खोजने की आवश्यकता ही नहीं है। लेकिन फिर भी अगर आप देखना चाहते हैं अगर प्रश्न पत्र वायरल होता है तो इसके लिए जिस विषय का एग्जाम होगा उससे एक दिन पहले आपको अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा और गूगल सर्च बॉक्स में आइएगा और जो नाम लिखा हुआ आ रहा होगा इस चैनल का नाम A r carrier Point, यही स्पेलिंग टाइप करके सर्च कीजिएगा, आपके सामने इस तरह सर्च रिजल्ट आएगा। और इस तरह देखिए सबसे ऊपर A r carrier point dot com website show होगा। सिंपल सा आपको इस वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए आपके सामने ऑफिशियल वेबसाइट इस रूप में ओपन हो जाएगा। यहाँ पे हर तरह की जानकारी है, पूरा जानकारी अपने मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2025 से संबंधित आप पढ़ सकते हैं। यहीं पे नीचे की तरफ आइएगा, क्लास टेंथ सेक्शन में आ जाइएगा और जिस जिस विषय का एग्जाम होगा उससे पहले यहाँ पे देखिएगा उस विषय का प्रश्न पत्र उत्तर के साथ यहाँ पे अगर वायरल हुआ होगा तो आपको ओरिजिनल प्रश्न पत्र देखने को मिल जाएगा। तो क्लास टेंथ कैटेगरी से आकर यहाँ से आप देख लीजिएगा एग्जाम से पहले। ऐसे मैंने पूरा आपको दिखा दिया पिछले साल का प्रश्न पत्र किस रूप में आया था, उसी रूप में इस साल भी प्रश्न आएगा। अगर आप रिविजन वगैरह करके जाते हैं तो इससे बाहर कोई भी प्रश्न मिलने नहीं जा रहा है। तो ये पिछले साल का प्रश्न था, मैं फिर से स्पष्ट कर देना हूं, ठीक है। इस साल का प्रश्न पत्र आपको देखना होगा तो A r carrier point dot com website visit करके देख सकते हैं। और ये सभी प्रश्न सितंबर वाले मासिक परीक्षा का आपको सिलेबस बता दिया कि किस रूप में किस चैप्टर से प्रश्न आएगा, फिजिक्स में कितना आपको पढ़ के जाना है, केमिस्ट्री बायो में कितना कितना चैप्टर पढ़ना है। उसके साथ साथ ये सभी मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2025 के लिए महत्वपूर्ण है, तो इनको याद जरूर कर जाइएगा। बाकी जानकारी के लिए आप इस वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।